हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? स्टूडेंट, आज की क्लास में हम डिटेल में जानेंगे, मीनिंग समझेंगे Bill Receivable और bill payable की। Bill Receivable क्या होता है एक्चुअली और bill payable क्या होता है, इनको मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों एक बात समझ लीजिए, Bill Receivable और bill payable को हम मिलाकर trade bill भी बोलते हैं इनको, ट्रेड बिल्स और bill of exchange, bills of exchange भी बोलते हैं इनको। तो आज हम जानेंगे bills of exchange में जो है bill receivable and bill payable use होता है, इनका क्या मतलब है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। दोस्तों bill receivable and bill payable समझने के लिए मैं इनको एक चीज़ समझिए, मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में बी आर बोलूँगा और इसको शॉर्ट फॉर्म में बी पी बोलूँगा। इसका मतलब बी आर और बी पी समझने के लिए पहले आपको एक एग्जाम्पल समझना होगा। समझिए एक मिस्टर एक्स है और एक मिस्टर वाई है। मिस्टर एक्स जो है वो सेलर है, कौन है? सेलर। मिस्टर वाई जो है वो बायर है और मिस्टर वाई जो है ना मिस्टर एक्स का रेगुलर कस्टमर है। मतलब मिस्टर वाई जो रहता है मिस्टर एक्स के पास बार बार माल गुड्स खरीदने आता है, रेगुलर कस्टमर है और बड़ी क्वांटिटी में गुड्स खरीदता है। मिस्टर वाई मिस एक्स के पास आता है, कहता है सर मुझे एक लाख रुपए की गुड्स दे दो, गुड्स दे दो एक लाख रुपए की, बट पैसे मैं अभी नहीं दूंगा, मुझे उधार चाहिए ऑन क्रेडिट। पैसे कब देंगे आप? दो महीने बाद पैसे दूंगा मैं, टू मंथ्स लेटर। दो महीने का उधार मांग रहा है। आज आप फरवरी है, फरवरी में आप मुझे पैसे दे दीजिए और फेब के बाद आप टू मंथ काउंट कर, काउंट कर लीजिए, मार्च अप्रैल, अप्रैल में मैं आपको पैसे दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब मिस्टर एक्स के बाद एक समस्या है। मिस्टर एक्स को पैसे की ज़रूरत है, सख्त ज़रूरत है, और मिस्टर वाई को पैसे अभी देने नहीं है, वो दो महीने बाद देंगे। मिस्टर एक्स मना नहीं कर सकते, अगर मना करेंगे तो मिस्टर वाई फिर दोबारा से कस्टमर रिटर्न तो आएगा नहीं, वाई रिटर्न आएगा कि गुड्स खरीदने नहीं आएगा। अब बड़ी समस्या आ गई कि गुड्स मना करें तो भी दिक्कत, तो भी परेशानी, प्रॉब्लम, और गुड्स भेज दें तो भी परेशानी, क्योंकि उनको पैसे की ज़रूरत है। अब ज़रा मिस्टर एक्स अपने पास से एक रजिस्टर निकालेंगे, एक बुक निकालेंगे जिसका नाम होगा bills receivable book. Bills receivable book निकालेंगे ये अपनी, और इस Bill Receivable book के अंदर ये लिखेंगे कि मैं मिस्टर वाई को, मैं वाई को दो लाख रुपए, एक लाख रुपए की गुड्स बेच रहा हूँ, कब? आज की डेट में, और दो महीने बाद मिस्टर वाई मुझे पेमेंट करेंगे। ठीक है, ये बात लिखेंगे इसमें। मिस्टर वाई से कहेगा कि इस पर साइन कर दो आप, ये इसको एक्सेप्ट करेगा। क्या करेगा?
एक्सेप्टर बन गया इसलिए क्योंकि एक्सेप्ट करेगा। और ये कौन है? ये राइटर है, लिख रहा है, तो इसलिए इसका नाम बना ड्रॉयर। मतलब मिस्टर एक्स जो है, एक्स इस बिल को लिख रहा है, इसलिए इसका नाम हुआ ड्रॉयर। ड्रॉयर को बोलेंगे हम हिंदी में लेखक, लिखने वाला। और ये कौन है? ये एक्सेप्ट करेगा, उस पर अपने साइन कर देगा कि ठीक है मेरे से साइन करा लो। जब ये साइन हो जाएगा तो ये बन गया है bill of exchange, bill of exchange या trade bill. अब ये इसने बिल लिखा, लिखने के बाद मिस्टर वाई को कहा साइन कर दो, वाई ने साइन करके बिल को रिटर्न कर दिया। अब ये बिल एक्स के पास आ गया, इसके लिए इसका नाम हो गया बी are, bill receivable. और इसके लिए एक बी बन, बिल बन गया, इसका नाम है बी पी, bill payable. ये अपने यहाँ एंट्री करेंगे कि मुझे पेमेंट करनी है bill payable के फॉर्म में। ठीक है दोस्तों, समझ आ गया bill receivable, bill payable. Bill receivable एक चीज़ समझ लीजिए, असेट्स होती है। क्या ये असेट है? और bill payable क्या है? लायबिलिटी है, क्योंकि इसकी पेमेंट करनी है। अब सुनो, एक्स अपने बिल को लेके बैंक के पास पहुंचता है, बैंक के पास पहुंचता है, बैंक से कहता है ये bill receivable है, बी आर है, वाई ने एक्सेप्ट किया है, दो महीने बाद मुझे पैसे मिलेंगे, बट मुझे अभी पैसे की सख्त ज़रूरत है। तो बैंक कहेगा ठीक है, आप इस बिल के अभी हमारे से आप ninety nine thousand five hundred rupees ले लो और बिल हमें दे दो। मतलब एक तरह से एक्स जो है बैंक, बैंक को बिल बेच रहा है और बेच के इससे पैसे ले रहा है। तो जब ये प्रोसेस होता है, जब बेचा जाता है, इसका नाम होता है discounting of bill, discounting of bill. आई समझ बात? अब ज़रा समझने मैं क्या बता रहा हूँ। एक्स के पास कई ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो यह है बिल बैंक को बेच के इससे पैसे ले ले, बैंक से अपना पैसे लेके काम चला सकता है, इसके पास पैसे आ जाएगा, इसको गुड्स उधार मिल गई है, हुआ ना फ़ायदा, इसको बोलेंगे डिस्काउंट कराना, डिस्काउंटिंग ऑफ बिल। दूसरा फ़ायदा इसके पास एक्स को यह है कि इस बिल को किसी तीसरे को दे दे, मतलब इनके बिल की वैल्यू इतनी ही है जितनी चेक की वैल्यू होती है। मिस्टर एक्स इस बिल को मिस्टर जेड को दे दे, मिस्टर एक्स इस बिल को मिस्टर जेड को दे दे, जेड की पेमेंट करनी है, किसी के पेमेंट बिल के फॉर्म में कर दी, वो उसको एक्सेप्ट कर लेगा। ठीक है। तीसरा इसका यूज़ ये है कि इस बिल को अपने पास ही रखे रखे दो रख ले दो महीने तक, और दो महीने बाद इसको पैसे रिसीव हो जाएंगे इस बिल से। तो मैं बिल के ये, ये यूज़ हो सकते हैं। ज़रा समझिए क्या यूज़ है बिल का। बिल को, बिल बैंक को देकर डिस्काउंट करा लेना, उससे पैसे ले लेना बैंक से, बैंक कुछ ना कुछ डिस्काउंट चार्ज ज़रूर काटेगा, एक तरह से इंटरेस्ट हो गया ये। दूसरा बिल का ये फ़ायदा है कि बिल किसी को एंडोर्स कर सकते हैं, हम किसी को तीसरे को बिल दे सकते हैं, वो मिस्टर वाई से पेमेंट ले लेगा। ठीक है। और तीसरा फ़ायदा ये है कि तीसरा इसका यूज़ ये है कि इस बिल को अपने पास ही हम रख के रखें अनटिल और अनलेस टू मंथ और मैच्योरिटी पीरियड तक। ठीक है दोस्तों, समझ आ गई बात। तो ये होता है बिल ऑफ एक्सचेंज। मैं उम्मीद करता हूँ आपको Bill Receivable और bill payable की मीनिंग आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। जल्दी नए topic के साथ फिर से मिलेंगे। Bye bye.